हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मावा rabdi. ये बहुत मज़े की और टेस्टी बनती है। ये सहरी के लिए स्पेशल Recipe है। कितने लोग इसे सहरी में खाना पसंद करते हैं। सबके हाथों में अलग अलग स्वाद होता है। तो आप जो मैं Recipe बना रही हूँ, आप इस तरीके से भी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत मज़े की और टेस्टी बनती है। मैं आप सबको सही तरीके से rabdi किस तरह बनाते हैं वो बनाती हूँ। हम इस rabdi में कोई भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जैसे कि कितनी आपने Recipe देखी होगी जिसमें ब्रेड क्रम का इस्तेमाल होता है उसको गाढ़ी करने के लिए, लेकिन ये ऐसा नहीं है। परफेक्ट तरीके से मैं आपको rabdi बनाना सिखाती हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं मावा rabdi किस तरीके से बनाएँ। देखिए, मैंने एक बड़ी साइज़ की कढ़ाई ले ली है जिसके अंदर मैंने फुल फैट मिल्क का इस्तेमाल किया है और जो दूध के साथ जो मलाई होती है वो भी मैंने डाल दी है। मैंने कम से कम 2 लीटर जितना दूध लिया है, जिसको हम गर्म करने के लिए रख देंगे और गैस की फ्लेम को हम स्टार्ट कर देंगे। दूध में उबाल आने तक हमें गैस की फ्लेम को फुल रखना है और उबाल आ जाए उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को धीरा कर देना है। और देखिए, जैसे जैसे उबाल आता है और उसके ऊपर एक परत जमती जाती है मलाई की, उसे हमें इस तरीके से चम्मच की मदद से कढ़ाई की कॉर्नर पे लगाते रहना है। देखिए परत जम गई है और इस तरीके से चम्मच की मदद से उस जो परत ऊपर जमती है मलाई, उसको इस तरीके से कढ़ाई के ऊपर लगाते जाएं, उसको अंदर हिलाकर मिक्स ना कर दें। ये मलाई हम लास्ट में आपको बताएंगे कि इसको किस तरह से डालते हैं। आप सभी ने हलवाई के हाथों की rabdi तो खाई होगी, तो आप Recipe को फॉलो करते जाइए और देखते रहिए कि इसको किस तरीके से बनाते हैं। आपको मैं परफेक्ट Recipe बता रही हूँ। देखिए, दूध हमारा उबल उबल के गाढ़ा होता जा रहा है। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा केसर डाल देंगे और केसर को भी साथ में उबलने देंगे। अब आधा देखिए थोड़ा दूध कम हो चुका है। अब हम चीनी इसमें डालेंगे। मैंने कम से कम 100 से 150 ग्राम जितनी चीनी ली है वो हमने डाल दी है और उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब दूध आपका उबल उबल के थोड़ा गाढ़ा हो जाए और आधा हो जाए उसके बाद ही चीनी ऐड कीजिए। देखिए, अभी भी दूध में उबाल आता रहता है और ऊपर मलाई की परत जमती रहती है। अब हमने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है 1/4 चम्मच। और देखिए, मैं चम्मच की मदद से जो मलाई जमती है उसको मैं कढ़ाई के कॉर्नर पर लगाती जा रही हूँ और दूध को हम हिलाते रहेंगे ताकि नीचे भी ना लगे, उस बात का भी ध्यान रखें। अब ये देखिए, मैंने काजू और बादाम ले लिए हैं, उसको हम मिक्सी के ग्राइंडर में डाल के पीस लेंगे। अब काजू और बादाम हमने पीस लिए हैं और दूध के अंदर हम इसमें डाल देंगे, आप देख सकते हो। और ये डालने के बाद अच्छे से दूध को आप मिक्स कर लीजिए कि उसके लम्स ना रहें। काजू और बादाम डालने से क्या होता है कि उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है और दूध अपने आप ही गाढ़ा हो जाता है।
देखिए दूध अच्छे से उबलता जा रहा है और उसकी मलाई की परत लगती जा रही है। उसे हमें लगाते रहना है और दूध को गाढ़ा होते रहना है जब तक कि दूध हमारा बिल्कुल आधे से भी आधा ना हो जाए। यहाँ तक कि हमने जैसे 2 लीटर दूध लिया था, 500-600 ग्राम जितना दूध ना रहे वहाँ तक उसको हमें उबालते रहना है। दूध को गाढ़ा करने के लिए ब्रेड क्रम का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, अपने आप ही वो गाढ़ा होता जाएगा। देखिए अब हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और जो कॉर्नर पे जो हमने परत लगाई थी उसे हम चम्मच की मदद से दूध में ही डाल देंगे। यानी कि हमारी rabdi हो गई है ये खाने के लिए। देखिए इस तरीके से जो हमने मलाई हमने कॉर्नर पे लगाई थी उसको हमें दूध के अंदर ही डाल देना है और अच्छे से उसको मिक्स कर देना है। तो ये हमारी rabdi खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ठंडी ठंडी rabdi बना के आप उसे फ्रीज में रख दें 1-1.5 घंटे के लिए। ये बहुत मज़े की और टेस्टी बनती है और खाने में बहुत बहुत अच्छी होती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए मेरे पास एक छोटा सा ये मिट्टी का पॉट है, उसके अंदर मैं सभी rabdi को निकाल लूँगी। मिट्टी के अंदर rabdi निकालने से उसका और भी टेस्ट बढ़ जाता है और खाने में बहुत ही मज़ा आता है। और उसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे कटा हुआ और उसको हम फ्रीज़ में रख देंगे। तो आप इसे जितना ठंडा करोगे उतनी ये मज़े की लगेगी। तो आप भी बनाइए और अपनी फैमिली मेम्बर को ठंडी ठंडी rabdi खिलाइए और मज़े कीजिए। और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको ये मावा rabdi की recipe कैसी लगी। और नई नई Recipe जानने के लिए मेरी चैनल Classic Tadka के साथ बने रहिए। और अगर आप नए हैं और अभी तक आपने मेरी चैनल Classic Tadka को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करो ऐसे और बेल नोटिफिकेशन ऑन करो ऐसे और फिर लाइक करो ऐसे।